Hello, my amazing Gen Zs and my lovely students. Welcome to Science and Fun. A very warm welcome to your English session. I am Deepika, your English educator, and I hope that you all are doing fine. आज के सेशन में हम लोग कवर करेंगे class 9th का writing section. I hope आप लोगों को ये बात अच्छे से पता है कि आपके WRITING SECTION में you are going to have around 3 topics. किसी में आपको मिल जाएंगे ऑप्शंस और किसी में आपको ऑप्शंस नहीं प्रोवाइडेड होते हैं। तो ये सब चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। क्या आपके टॉपिक का ओवरऑल डिवीजन है, मार्किंग स्कीम क्या है, किस तरह से हमें अपनी स्ट्रैटेजी लगानी है, क्या हमारे सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर होना चाहिए, कौन सा टेंस हमें यूज करना है। इनफैक्ट हम लोग सॉल्व करेंगे यहाँ पर कुछ sample question within this video. So without further ado let's get started. और सबसे पहले हम लोग अपने WRITING SECTION में बात कर लेते हैं डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ की। I know बच्चों को ये लगता तो बहुत इजी है क्योंकि इसमें कुछ नहीं करना, आपको हिंट्स प्रोवाइडेड होते हैं और उसी के बेसिस पर आप लोगों को अपना आंसर पूरा फ्रेम करना होता है। लेकिन अक्सर यहाँ पर उन बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है जिन्हें ये नहीं पता होता कि किस तरह से हमें वो दिए हुए हिंट्स, वो दिए हुए क्लूज को आपस में कनेक्ट करना है। तो वो सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन एक बार जल्दी से हम लोग इसका डिवीजन देख लेते हैं कि किस तरह से, अ, cbse की मार्किंग स्कीम है इस पर्टिकुलर पार्ट को लेकर। तो डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ में आपका वर्ड लिमिट रहेगा अराउंड 100 टू 120 parts, I mean 100 to 120 words, और उसके बाद इसका मार्किंग है 5 मार्क्स का ये क्वेश्चन आपको मिलता है। इसमें एग्जैक्ट आपको करना क्या होता है, देखो जैसा नाम है डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ, मैं आपको इलेबोरेट करके भी समझाऊंगी कि भाई ये होता क्या है, लेकिन एक शॉर्ट में मैं आपको एक ब्रीफ इसका दे देती हूँ कि इसमें आपको कुछ नहीं, बस एक पर्सन जिसके भी आपको हिंट्स दिए हुए हैं उसको डिस्क्राइब करना है, या आपको कोई स्पेसिफिक इवेंट दिया हो सकता है, या फिर कोई भी सिचुएशन आपको दी जा सकती है उसको आपको डिस्क्राइब करना है, कोई जगह भी आपको दी जा सकती है। आपको इस टाइप के क्वेश्चन में मेजॉरिटी पार्ट्स में तो यार देखो व्यू I mean clues और हिंट्स दिए रहते हैं, लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको डायरेक्टली बोल दिया जाए you have to describe your best friend. तो यार बचपन से आप लोग अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में तो पढ़ते आए हो, तो कुछ दो चार अच्छी अच्छी बातें अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में आप लिख सकते हो। हाउएवर ये थोड़ा सा ना एक्सट्रीम केस है कि मतलब टीचर्स को अगर लग रहा है कि बहुत ईजी पेपर बनाना है तब वो इस तरीके का कोई क्वेश्चन देते हैं। अदरवाइज मेजॉरिटी केसेस में आपको हिंट्स दिए रहते हैं, क्लूज दिए रहते हैं और आपको बड़े-बड़े पर्सनालिटीज के ऊपर डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ्स लिखने को आ जाता है, या फिर कोई बहुत ही रिनाउंड प्लेस हो सकता है, आपके जितने भी वर्ल्ड्स ऑफ वंडर है, 7 वर्ल्ड्स ऑफ वंडर या उससे भी ज्यादा जो भी अलग-अलग इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं उन पर आपको कुछ लिखने आ सकता है। तो यहाँ पर घबराने की बात नहीं है कि हमें हर जगह का नॉलेज कैसे होगा, because आपको यहाँ पर प्रोवाइडेड होंगे हिंट्स और उसके बेसिस पर आपको अपने सेंटेंसेस को स्ट्रक्चर करना है, राइट। इसके बाद हमारे पास आता है दूसरा क्वेश्चन WRITING SECTION में, या तो मिलेगा स्टोरी या मिलेगा डायरी। और कई बार हम लोगों को क्या मिलता है इसमें ऑप्शन कि आपको लिखा होगा कि आपको या तो स्टोरी अपनी लिखनी है या फिर आपको उसी के ऑप्शन में प्रोवाइडेड होगी डायरी एंट्री। तो इसका आपके पास ऑप्शन रहता है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। बच्चे यूजुअली ना स्टोरी राइटिंग प्रेफर करते हैं क्योंकि कहानियां बनाने में तो यार देखो सभी को मजा आता है, और उसमें कोई बाउंडेशन भी नहीं है कि यही एग्जैक्ट तरीका होना चाहिए। Writing section का ये बेस्ट पार्ट होता है कि आप कुछ भी अपनी क्रिएटिविटी वहां पर दिखा सकते हो और कोई ऐसा रेस्ट्रिक्टेड फॉर्मेट भी नहीं होता है स्टोरी राइटिंग का, ठीक है। डायरी राइटिंग फिर भी बच्चे अवॉइड करते हैं बिकॉज कई बार उन्हें कंफ्यूजन होता है कि कहाँ पर हमें डे लिखना है, कहाँ पर हमें डेट लिखना है, तो वो सब भी सिचुएशन यहाँ पर मैं आने नहीं दूंगी। अब इस केस में आपको क्या, अगेन वर्ड लिमिट आपकी 100 टू 120 वर्ड्स ही रहेगी, 5 मार्क्स का भी मिलता है और दोनों ही केसेस में आपको या तो टाइटल दिया रहेगा या आपको क्यूज या फिर हिंट्स मिलेंगे, राइट। तो हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं अपने डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ के साथ। डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ होता क्या है? देखो, descriptive paragraph of a person, place और event written in a brief description of the given topic. यहां पर हम लोग करते क्या है, हम किसी भी एक इंसान, किसी इवेंट या किसी जगह के बारे में ब्रीफली, ऐसा नहीं है कि हमें थीसिस लिखने हैं 100 पेजेस में हम उस जगह को डिस्क्राइब कर रहे हैं, किसी को कन्विंस कर रहे हैं कि भैया तुम्हें ये जगह विजिट करनी है, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग एकदम ब्रीफ में उस जगह के बारे में, उस इंसान के बारे में या उस पर्टिकुलर इवेंट के बारे में लिखते हैं। आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे आप लोगों ने सुना होगा ड्राइंग में या पेंटिंग में या आर्ट एज अ सब्जेक्ट में क्या किया जाता है, स्केच बनाया जाता है। इंग्लिश को आप, इंग्लिश में आपको जो भी चीजें प्रेजेंट करनी है, ये एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है, आप इसमें ड्रॉ करके किसी का स्केच नहीं बना सकते। तो जब आपको किसी का स्केच बनाना है यूजिंग वर्ड्स, तो बस वही है डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ, राइट। इसीलिए इसको वर्ड स्केच भी कह सकते हो आप, अगर सिंपल लेमैन्स टर्म में इसको समझना है। बेसिकली आपको ऐसा प्रेजेंट करना है कि आपके राइटअप को पढ़ते ही उस इंसान की इमेज हमारे दिमाग में बन जाए या उस जगह की इमेज हमारे दिमाग में बन जाए, बिल्कुल उसी तरह से। अब इसमें आपको कुछ की पॉइंट्स हैं जो जिनका आपको खासकर ध्यान रखना है। देखो, सबसे पहले तो आपको जो भी हिंट्स दिए हैं ना, जितने भी हिंट्स आपको प्रोवाइडेड हैं, नोट्स का यहाँ पर मतलब है हिंट्स या फिर क्लूज, जो भी आपको प्रोवाइडेड है उनको आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। बिना उनको पढ़े तो काम नहीं चलेगा, और अगर एक बार आपने उनको ढंग से पढ़ लिया तो फिर आप आइडेंटिफाई कर लोगे कि हाँ मुझे किस तरह से अपने सेंटेंसेस को स्ट्रक्चर करना है। और एक बात का आपको खासकर ध्यान रख, ध्यान रखना है कि डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ में आप ट्राई करो कि यार आप पास्ट टेंस यूज कर रहे हो, ठीक है। पास्ट टेंस अगर नहीं यूज करना है तो इनकेस आप प्रेजेंट टेंस भी यूज कर रहे हो तो फिर थ्रू आउट वो प्रेजेंट टेंस ही होना चाहिए। क्लियर? आपको टेंसेस के साथ मिक्स वाला गेम नहीं करना है। अगर आप पास्ट यूज कर रहे हैं तो पास्ट प्रेफरेबली पास्ट कर लो, पर ठीक है अगर कुछ बच्चे यहाँ पर प्रेजेंट प्रेफर कर रहे हैं and that too simple present तो भी चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप लेकिन कोशिश ये करना कि आप अपने टेंस को एकदम स्मूथ रखेंगे, बहुत ज्यादा आपको ट्रांसफर इधर से उधर टेंसेस में नहीं करना है। उसके बाद जितने भी आपको नोट्स गिवन है, जितने भी क्यूज गिवन है, आपको सभी को यूज करना है, कुछ भी आपको स्किप नहीं करना है। वैसे ही आप लोगों के पास वर्ड लिमिट रहता है, उसमें भी फिर आप लोगों को लगता है यार हम लोग लिख चुके हैं, इससे ज्यादा हमारे पास कोई आइडियाज नहीं आ रहे हैं। तो आपको जितने क्लूज दिए हैं मेक श्योर कि आप उन सबका यूज कर रहे हो। उसके बाद देखो जो भी आपने इन्फॉर्मेशन दी है उसका एक लॉजिकल सीक्वेंस होना चाहिए। अब ऐसा नहीं आपको किसी इंसान के बारे में लिखना है और आप शुरू कर रहे हो उसकी मैरिटल लाइफ से, तो यार ये कोई लॉजिकल सीक्वेंस नहीं है। आपको डेफिनेटली सबसे पहले उस इंसान का नाम अगर दिया हुआ है, उसके बाद उसके जो भी आपको पर्सनालिटीज एंड फिजिकल फीचर्स, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा पहले कौन सा बाद में लिखना है, राइट। तो एक लॉजिकल सीक्वेंस होना चाहिए और वर्ड लिमिट को आपको एक्सीड नहीं करना है। अगर आपकी वर्ड लिमिट 100 टू 120 वर्ड्स है तो मेक श्योर कि आप इससे ज्यादा आगे ना बढ़े। अदरवाइज क्या होता है, हम लोग सारे ओवरवेल्म हो जाते हैं, भावनाओं में बह जाते हैं, सारा का सारा टाइम WRITING SECTION को देखकर अपना पूरा का पूरा पेपर छोड़ देते हैं। तो ये नहीं करना है हमें अपने एग्जाम में। एक सिंपल सा फॉर्मेट है, देखो ये बहुत हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है हमारे डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ का। फॉर्मेट क्या है, आपके पास एक इंट्रोडक्शन होना चाहिए, एक बॉडी होना चाहिए और एक कंक्लूजन होना चाहिए। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको ये सारी चीजें सेपरेट पैराग्राफ में करनी है। आप लोग अगर cbse के थ्रू जो भी सैंपल पेपर्स होते हैं उनमें देखोगे तो डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ एक ही पैराग्राफ में डन होता है, ठीक है। लेकिन आपको ये डिवीजन क्यों बताया जाता है, ताकि आप बड़े आराम से इंट्रो कर सको, ठीक है, वन या टू लाइन में एक अच्छा इंट्रोडक्शन आप दे सको, आप कंटेंट बीच में प्रेजेंट करो एंड then finally conclude करो, राइट। अब कंटेंट में आप लोग ट्राई करेंगे, डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ बोला है तो कहने का मतलब कि आपको डिस्क्राइब करना है, तो आप ट्राई करो कि आप अच्छे अच्छे लिटरेरी डिवाइसेस यहाँ पर यूज करो। आप यूज कर सकते हो सिमिली, आप यूज कर सकते हो मेटाफर, ठीक है। सिमिली क्या होता है कि आप किसी को डिस्क्राइब कर रहे हो, उसकी ब्यूटी डिस्क्राइब कर रहे हो, उसका अपीयरेंस डिस्क्राइब कर रहे हो, जो भी चीज आप कर रहे हो उसको आप कंपेयर जब किसी और चीज से करोगे तो आपको क्या यूज करना है, एज या फिर लाइक। मेटाफर क्या होता है, जब आप कंपैरिजन करते हो विदाउट यूजिंग लाइक और एज। तो इस तरह के फिगर ऑफ स्पीचेस आप यूज कर सकते हो, थोड़ा सा ब्यूटिफाई आपके राइटअप को ये कर देता है, राइट right? इसके बाद ये ऑप्शनल है वैसे, अगर जिसको लग रहा है कि नहीं हो पाएगा हमसे, ये प्रॉब्लमेटिक है, मार्क्स डिडक्ट होंगे, तो कोई नेसेसरी नहीं है, आप सिंपल तरह से भी लिख सकते हैं। अब आपको देखो क्या करना है, मैं आपको वर्ड ट्रेजर प्रोवाइड करूंगी। वर्ड ट्रेजर से आई होप आप लोग समझ रहे हो। मैं आपको बताऊंगी, ट्रेजर होता है खजाना, तो मैं आपको दूंगी पूरा का पूरा खजाना सारे वोकेबुलरी का कि कैसे कैसे आपको क्या क्या वर्ड्स लिख सकते हो आप किसी पर्टिकुलर इंसान के डिस्क्रिप्शन को लेकर, किसी इवेंट को लेकर या किसी भी प्लेस को लेकर। तो सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला याद रखना है और वो फॉर्मूला है हैशटैग पीपी, ठीक है। हैशटैग पीपी आपको याद रखना है डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ करते हुए। फटाफट से ना आप लोग कमेंट्स में भी लिख देना हैशटैग पीपी। इसका क्या मतलब है, सबसे पहले तो याद रखो कि आपको दो चीजों के बारे में यहाँ पर लिखना होता है अगर किसी इंसान को डिस्क्राइब करना है। ये मैं किसी इवेंट या प्लेस की बात नहीं कर रही हूँ, पर्सन को डिस्क्राइब जब हमें करना है तो आपको पीपी का फॉर्मूला यूज करना है। उसमें क्या होता है, देखो एक पी स्टैंड्स फॉर पर्सनालिटी, दूसरा P stands for physical features, right. ये दोनों की मदद से आपको इंसान को डिस्क्राइब करना है और उसके बारे में आप क्या ही जान पाओगे, है ना। ऐसा तो है नहीं कि जिस इंसान के बारे में आपको डिस्क्राइब करने बोला है उसको आप फेस टू फेस, जरूरी नहीं है कि तुमको अगर शाहरुख खान का डिस्क्रिप्शन आ गया तो मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ जो हार्डकोर फैन है, लेकिन, लेकिन जरूरी नहीं है कि तुम एकदम फेस टू फेस जानते हो तो हर एक बात तुम्हें पता हो और हर एक चीज पर्सनल चीजें लिखने की जरूरत, ऐसा कुछ नहीं है। आपको जो हिंट्स प्रोवाइडेड है वो आपको लिखने हैं और उसमें भी इंक्लूडेड क्या होता है। अब मान लो तुम्हें किसी ऐसे कैरेक्टर के बारे में लिख दिया है, आपको बोल दिया है कि you have to write a descriptive paragraph on your favourite cricketer, on your favourite celebrity या ऑन योर फेवरेट टीचर, तो वहां पर आप क्या करोगे? वहां पर तो कोई हिंट्स या क्लूज प्रोवाइडेड नहीं है, तो आपको क्या करना है, अगर आपको उनके फिजिकल फीचर्स डिस्क्राइब करने हैं, इनकेस आपको बताना है कि भैया आप उनकी हाइट के बारे में लिखना चाह रहे हो, तो हाइट के बारे में आप कैसे वर्ड्स यूज कर सकते हो। अगर कोई लंबा है तो टॉल, छोटा है तो शॉर्ट, और अगर उसकी मीडियम हाइट है तो आप इस तरह से वर्ड्स का यूज करेंगे। इसी तरह से बिल्डअप, यानी कि अगर आप उनकी बॉडी को प्रेजेंट कर रहे हो तो कैसे, थिन आप लिख सकते हो, अंडरवेट आप लिख सकते हो, प्लम फिजिक हम लिख सकते हैं। प्लम होता है थोड़ा सा, थोड़ा सा फैट एंड चबी, राइट। आप डायरेक्टली फैट नहीं लिखोगे, वो थोड़ा सा, अ, ऑफेंसिव साउंड करता है, ओके। स्ट्रॉन्ग आप लिख सकते हो, स्टर्डी आप लिख सकते हो। आईज के लिए you can use these words, ठीक है। आप लोग का जैसा भी, अ, आपको क्यूज या हिंट्स में प्रोवाइडेड है, हो सकता है आपको किसी की पिक्चर प्रोवाइडेड हो, यू नेवर नो क्वेश्चन किस तरह से आ जाए। हेयर के लिए आप ये सारे वर्ड्स यूज कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्शन, आप उसके लिए ये सारे, कॉम्प्लेक्शन होता है skin colour, okay. Then other, और आप क्या लिख सकते हो कि भाई अगर उस इंसान के मस्टैच है, बियर्ड है, बुशी आईब्रोज है, बुशी आईब्राउज का मतलब समझते हैं बहुत, अ, हैवी, मतलब बहुत ज्यादा हेयरी है आईब्राउज, तो वो आप लिख लोगे। ब्रॉड चिन बहुत ब्रॉड है, वो आप मेंशन कर सकते हो। Thick lips, long face, round face, तो इस तरह से you can describe that person physical features, right. तो ये वोकैबुलरी आपके बहुत काम आएगी। इसके बाद अगर हम बात करें पर्सनैलिटी की, तो आप क्या वर्ड्स यूज कर सकते हो। फिजिकल फीचर्स और पर्सनैलिटी दो डिफरेंट चीजें हैं। फिजिकल फीचर्स में आपका सिर्फ जो आउटलुक है, बाहर का जो आउटवर्ड अपीयरेंस है, वो ज्यादा आप, अ, एम्फेसिस डालते हो, लेकिन पर्सनालिटी में आप बाकी क्वालिटीज पर बात करते हो। तो आप उसमें क्या-क्या लिख सकते हो, जैसे गुड लुकिंग है तो आप गुड लुकिंग भी लिख सकते हो, चार्मिंग आप लिख सकते हो, smart, handsome, beautiful, sincere, intelligent, diligent होता है हार्ड वर्किंग, ये आप लिख सकते हैं। डिलिजेंट वर्ड याद नहीं आ रहा है, आप हार्ड वर्किंग लिख लो। वार्म हार्टेड, ठीक है, वार्म आप लिख लो कि भाई जो बहुत ही शांत काम इंसान होता है, पेशेंट जिसके अंदर बहुत सब्र होता है, जिसमें बहुत पेशेंस होता है, सॉफ्ट स्पोकन जो प्यार से बात करे, kind and generous, innovative, confident, punctual, compassionate, आप बहुत सारे वर्ड्स यहाँ पर लिख सकते हो। उसका कुछ लिस्ट मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है। इसके बाद ये तो हो गया हमारे पर्सन का डिस्क्रिप्शन। अब अगर हमें किसी प्लेस को डिस्क्राइब करना है तब हम क्या करेंगे? देखो सबसे पहले तो ऑब्वियस सी बात है यार, आपको उस जगह का नाम लिखना पड़ेगा फॉर श्योर, डेफिनेटली। ये थोड़ी ना है कि तुम अगर डिस्क्राइब कर रहे हो ताजमहल को तो उसके सारे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड तुमने दे दिया और एंड में बता रहे हो कि हाँ भाई हमने ताजमहल डिस्क्राइब किया था, ऐसा थोड़ी ना। यहाँ पर कोई हम लोग, अ, गेम थोड़ी खेल रहे हैं, हु एम आई वाला गेम थोड़ी चल रहा है। तो आप डेफिनेटली नेम लिखोगे, उसके बाद आप उसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर बात करो, आप उसकी हिस्ट्री बताओगे। ये सब आपको देखो कुछ ऐसे भी प्लेसेस हैं जिनके बारे में बच्चे बच्चे को पता होता है, तो थोड़ा बहुत आप वो भी ऐड कर सकते हो, लेकिन आपको क्यूज एंड हिंट्स मिलेंगे, राइट। तो उसके बारे में टेंशन मत लेना कि मैम हमें हर जगह की हिस्ट्री कैसे पता होगी, ये डाउट किसी को नहीं होना चाहिए। आपको ऑलरेडी ये सब क्लूज में मिलेगा, क्लूज कहो या क्यूज कहो एक ही बात है।
साइज, अपीयरेंस, एटमॉस्फेयर, ये सब पर हम बात करते हैं। साइज एज इन, यहाँ पर आप ये वर्ड्स नहीं लिखोगे कि प्लम है, फैट है, थिन है, ये सब नहीं। साइज एज इन, उसमें आपको क्वेश्चन में प्रोवाइडेड होगा कि क्या उसकी हाइट है, कितना ब्रॉड एरिया में है, कितने एरिया को कवर किया हुआ है उस पर्टिकुलर प्लेस ने। देन अपीयरेंस कि कैसा दिखता है, किस तरह के मार्बल्स यूज हुए हैं, रेड मार्बल, व्हाइट मार्बल, जो भी आपको लिखना है। एटमॉस्फेयर, वहाँ का एम्बियंस कैसा है, किस तरह का पूरा का पूरा आउटलुक है, appearance, I mean atmosphere overall कैसा हसल बसल रहता है आपका, बहुत ज्यादा, जैसे आप लोगों ने class 9th में चैप्टर्स पढ़े हुए काठमांडू, तो किस तरह से उसमें पूरा डिस्क्राइब्ड है वो प्लेस, है ना, कितने सुंदर सुंदर फ्रेजेस वहां पर लिखे हुए हैं, तो उसी तरह से स्पेशल डिस्क्रिप्शन अगर कुछ और आपको एडिशनली डिस्क्राइब करना है वो भी आप दे सकते हो। एंड देन रिकमेंडेशंस कि भाई हाँ ये वाली जगह का ये पर्टिकुलर चीज बहुत फेमस है, और ये सारा आपको वहां पर मेंशन आप आराम से उस प्लेस को लेकर कर सकते हो। इसके बाद आता है कोई इवेंट। अब मान लेते हैं कि आपके स्कूल में कोई एनुअल डे हुआ है, स्पोर्ट्स डे हुआ है, या आपने कोई ट्रेड फेयर या कोई भी कोई भी फेस्टिवल जैसे दिवाली फेयर होता है या होली फेयर होता है, आपने ये सब चीजें कुछ अटेंड किए हैं, उसको लेकर आप प्रेजेंट कर सकते हो। तो डेफिनेटली आप सबसे पहले इवेंट का नाम बताओगे, वो कब हुआ ये बताओगे, फिर फर्दर आपको डिटेल्स देनी होंगी, एंड देन आप ये भी बताएंगे कि भाई किस किस ने वो प्रोग्राम अटेंड किया था। अब किस किस ने प्रोग्राम अटेंड किया था का मतलब आपके पास पूरी गेस्ट लिस्ट हो ये जरूरी नहीं है। डेफिनेटली वहां पर कोई अट्रैक्टिव स्पेशल गेस्ट आपने देखा हो जिनके बारे में लोग जानते हैं, भाई किसी एरिया के डीएम हो, कोई सेलिब्रिटी हो, वो आए थे, तो ये सब चीजें आप मेंशन कर सकते हो। और वो इवेंट क्यों इंपॉर्टेंट है, भाई क्या रोल प्ले करता है, क्या उस इवेंट के सिग्निफिकेंस है, ये आप मेंशन कर सकते हो, राइट। तो इसको लेकर हम लोग एक सैम्पल क्वेश्चन अभी सॉल्व करते हैं, ठीक है। ट्राई करेंगे कि साथ के साथ हम लोग करें, आप लोग भी आराम से इसको पढ़कर फिर आंसर की तरफ बढ़ना, ठीक है। मैं आपको डायरेक्टली आंसर शो करूंगी, बट मेक श्योर आप पहले इसको पढ़ो और खुद से ट्राई करो, उसके बाद आप क्रॉस चेक करो अपने आंसर्स के साथ। तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन क्या है, use the following cues to write a paragraph describing one of the security guards posted at the main gate of your apartments in about 100 to 150 words. क्या बोला है आपको यहाँ पर, किसको डिस्क्राइब करना है, आपके सोसाइटी के गार्ड को, ठीक है, आपके अपार्टमेंट्स के सिक्योरिटी गार्ड को, जो आपके मेन गेट पर, सोसाइटी के जो आपका अपार्टमेंट है उसके मेन गेट पर वो आ, खड़े रहते हैं, वहां पर उनको आपको डिस्क्राइब करना है। अब तुम ये नहीं जाओगे कि अपने घर के आसपास या सोसाइटी के पास जो भी गार्ड है उसको देख देख कर तुम डिस्क्राइब करोगे, ये नहीं करना है। यहाँ हिंट दिया हुआ ऑलरेडी, ठीक है। इन हिंट्स के बेसिस पर we have to present. Now see क्या दिया हुआ है, देखो Ganesan, a retired soldier working as a security guard. तो आपको नाम पता चल गया, उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल पता चल गया, एज आपको पता चल गई अराउंड 50। ये आपको देखो physical feature, robust personality, strong personality, okay. तो यहाँ पर आपको फिजिकल फीचर भी पता चल गया, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, ये उसका फिजिकल फीचर है, तो आप लोग हमेशा जो है फिजिकल फीचर पहले लिखेंगे, उसके बाद आप पर्सनालिटी लिखेंगे, राइट right? फिर आपने यहाँ पर फर्दर देखो, जैसे मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किया था फिजिकल फीचर में क्या क्या चीजें आ जाती है, बिग मस्टैच, इंटिमिडेटिंग लुक्स की भाई अब गार्ड है तो ऐसा टिमिड लुक वाला तो होगा ही नहीं, है ना, वो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लुक्स वाला होगा, तो वो हमने लिख दिया बिग मस्टैच। ओके, काफी जनरलाइज किया है वैसे गार्ड की पर्सनालिटी को, बट ठीक है कोई बात नहीं, आपको तो आंसर लिखना है। अब उसके बाद हम पर्सनालिटी को देख रहे हैं। देखो अगले यहाँ पर आपको हिंट्स भी बिल्कुल ऑर्डर में प्रोवाइड किए हुए हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है sincere, then dutiful, conscientious worker, very alert, good presence of mind. एक गार्ड के अंदर यही पर्सनालिटीज तो चाहिए, तो वो सारा कुछ यहाँ पर मेंशन्ड है। उसके बाद लिखा हुआ है कि भैया बड़ा पॉपुलर है, helpful towards the old and children, caught a gang of robbers once, और एक बार एक गैंग ऑफ रॉबर्स को भी पकड़ा। तो सारा कुछ प्रेजेंट है, मुझे नहीं लगता कि इसमें बच्चों को प्रॉब्लम होनी चाहिए। अब प्रॉब्लम कहाँ पर फेस करते हो आप लोग? प्रॉब्लम फेस करते हो कि यार ये जो डैश बने हैं बीच में, ये इनका क्या करे। कुछ बच्चे तो बस इन्हीं को there was a soldier named Ganesan और ऐसे करते एज इट इज इसको लिख देते हैं। वहां पर मार्क्स आपको कटने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है, बिकॉज आपको कनेक्ट करना है अल्टीमेटली, ठीक है, ओके। तो अब आप इसको कैसे प्रेजेंट करोगे, तो देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको हेडिंग देनी है इफ रिक्वायर्ड, ठीक है, इफ रिक्वायर्ड आप हेडिंग दे सकते हो। वैसे तो बहुत अच्छा है कि अगर आप अपने पैराग्राफ में एक हेडिंग दो। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आपके गार्ड को लेकर पूरा पैराग्राफ है, तो डेफिनेटली आप क्या करोगे, एक एडजेक्टिव लिख दो उस गार्ड के आगे और फिर ये हो गया आपका ड्यूटीफुल सिक्योरिटी गार्ड, ठीक है। नहीं आ रहा है आपको ड्यूटीफुल वर्ड, आप सिक्योरिटी गार्ड लिख दो, काम चल जाएगा, कोई स्ट्रेस नहीं है। देखो कैसे शुरू किया है, Ganesan is a retired soldier, सीधा हमने उसके बारे में लिख दिया कि गणेशन जो है वो एक रिटायर्ड सोल्जर है, उसकी एज हमने यहाँ पर लिख दी कि अराउंड फिफ्टी इयर्स का है, ठीक है, और वो क्या काम करता है। फिर हमने उसका प्रोफेशन यहाँ पर मेंशन कर दिया कि वो क्या काम करता है, who works as a security guard at the main gate of Saraswati apartments. बस एक लाइन में इतना डिटेल काफी है, ये नहीं कि आप कंटिन्यूअस कर रहे हो उसको फिर आगे बिना कनेक्टर लगाए। He was a tall man, कोई फुल स्टॉप नहीं है, कोई पंक्चुएशन नहीं है, तो मार्क्स कट जाएंगे। इसके बाद आप उसके फिजिकल फीचर पर बात करना शुरू करो। जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा, पहले आप उसके हार्डवर्किंग नेचर, उसके सिंसेरिटी या उसके जो भी पर्सनालिटी है, जो भी उसकी क्वालिटीज है, उस पर बात नहीं करोगे, पहले आप फिजिकल फीचर्स बताओगे। So he is a tall man and of a robust build लिख दिया। सही प्रेपोजिशंस का यूज करना है आपको, कंजंक्शंस का यूज करना है, एंड का सही जगह पर यूज होना चाहिए, ठीक है। फिर being a retired soldier he has a very good physique and stamina. अब क्योंकि वो एक रिटायर्ड सोल्जर है, जरूरी नहीं है कि आपको इस तरह से लिखना है, तो आप क्या लिख सकते हो, आप यहां से शुरू कर सकते हो, he has a very good physique and stamina, right, because he was a retired soldier. ये तो आपका खुद का थॉट प्रोसेस होना चाहिए कि भैया वो अच्छा खासा एक सोल्जर है, रिटायर्ड सोल्जर है, पहले वो सोल्जर रह चुका था और अब रिटायर हो चुका है, तो उसकी फिजिक ऑब्वियसली अच्छी होगी, अच्छा खासा उसका स्टेमिना होगा, तो थोड़ा सा एडिशनल पॉइंट आप भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम उसके लुक्स पर आ रहे हैं कि he has an intimidating look with a big moustache, ठीक है, कि इंटिमिडेटिंग लुक है, लुक है। और देखो एक पॉइंट रह गया था मस्टैच वाला, फिर उसको ऐड किया गया किस तरह से, विद का यूज करके, विद अ बिग मस्टैच।
ठीक है। फिर आप आओगे पर्सनालिटी पर, ये नहीं कि आप पहले पर्सनालिटी लिख रहे हो। फिर हमने लिखा कि he is a sincere, dutiful and conscientious worker who works with alert and good presence of mind. अब यहाँ पर गणेशन को डिस्क्राइब करते टाइम हम लोगों ने सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज किया है। क्यों? क्योंकि गणेशन ऐसा नहीं है कि वो उस दुनिया में नहीं है, वो है, प्रेजेंट है, तो इसलिए हमने उसको प्रेजेंट टेंस में दिखाया। कुछ ऐसी पर्सनालिटीज आपको डिस्क्राइब करने आ सकती है जो अब इस दुनिया में नहीं हो, ठीक है, the person might have passed away, तो ऐसे के लिए आप पास्ट टेंस यूज करो। थोड़ा सा आपको ध्यान में रखनी है ये चीजें, ठीक है। अब यहाँ पर हमने लिख दिया उसकी सारी पर्सनालिटी के बारे में। फिर हम लिखेंगे कि पॉपुलर वर्ड लिखा था। अब पॉपुलर वर्ड का मतलब वो कहाँ पॉपुलर होगा, वो थोड़ी कहीं जाके किसी दूसरी कंट्री में पॉपुलर होगा। वो गार्ड है किसी सोसाइटी का तो वो वहां के रेजिडेंट्स के बीच में पॉपुलर होगा ना, वहां के लोगों के बीच में पॉपुलर होगा। तो हमने वही लिखा, Ganesan is popular among the residents, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों ने आगे कंटिन्यू किया कि भाई he is helpful towards the old and children. और आप देखोगे बहुत शॉर्ट सेंटेंसेस में लिखा हुआ है, क्योंकि आप जब पैराग्राफ बनाने में बड़े-बड़े सेंटेंसेस लिखते हो अक्सर कंफ्यूज हो जाते हो, तो वो नहीं करना है। छोटे-छोटे सेंटेंसेस आप अपने बनाओ और डरना नहीं है इस चीज से कि हमारे तो इतने सिंपल और छोटे सेंटेंसेस बन रहे हैं, क्या होगा, मार्क्स कटेंगे। कोई मार्क्स नहीं कटेंगे, आपको छोटे-छोटे और सही सेंटेंसेस बनाने। Once he fought very bravely to catch a gang of robbers, he is a man of principle who is faithful to his duties. ये हमने कंक्लूड कर दिया ओवरऑल गणेशन के बारे में कि भाई उसकी जो पर्सनालिटी है, जो उसके जो फिजिकल फीचर्स या उसके जो भी एक्शंस या बिहेवियर रहे हैं वो क्या बताते हैं कि वो भाई रूल्स वाला, उसूलों वाला आदमी है जो अपनी ड्यूटीज की तरफ फेथफुल है। क्लियर है? तो इस तरह से आपने पूरा का पूरा अपना डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ लिख दिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सैंपल देखते हैं। देखो अगला सैंपल क्या है, एक इवेंट को डिस्क्राइब करना है और इवेंट वो क्या है, Enumerate a day at the book fair and write a paragraph in about 100 to 150 words describing the place using the following notes. अब यहाँ पर आपको बुक फेयर को डिस्क्राइब करना है, ठीक है, बुक फेयर को डिस्क्राइब करना है और उसको लेकर यहाँ पर हिंट्स दिए हुए हैं। सबसे पहला हिंट आपको क्या दिया हुआ है, व्हेन वाज इट ऑर्गेनाइज्ड, कि कब ऑर्गेनाइज हुआ, ठीक है, कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ, पर्पस क्या था, क्यों ऑर्गेनाइज किया गया भैया, क्या मेन मोटिव था, क्या क्या अरेंजमेंट्स थी, किस किस ने पार्टिसिपेट किया, कितने लोग लगभग वहां थे, और सबसे स्पेशल बात उस पर्टिकुलर इवेंट की क्या थी। तो ये सिर्फ एक बुक फेयर के लिए नहीं, मेजॉरिटी इवेंट्स के लिए आपको यही पॉइंट्स कवर करने होते हैं। तो अब आप कैसे लिखोगे, देखो सबसे पहले, सबसे पहले तो आप अपने उस प्लेस को लिखोगे, book fair is organised in Pragati Maidan Delhi every year. ठीक है, जो भी बुक लवर्स हैं उन्हें तो पता होगा, अभी भी फेब्रुवरी में ये हुआ था, राइट। तो this year it was organised in the month of February, तो यहाँ पर हम फेब्रुवरी लिख लेते हैं।
ठीक है, तो सबसे पहले आपने बताना है कि भाई कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ। So book fair is organised in Pragati Maidan, Delhi every year. अब मान लो किसी बच्चे को नहीं पता तो वो ये बात, अ, सोच के पैनिक ना करे कि अगर हमने दिल्ली नहीं लिखा तो क्या हमारे नंबर कट जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप उस मोमेंट में कुछ भी अपना प्लेस लिख सकते हो जो भी आपको समझ में आ रहा है। क्लियर, समझ में आई बात? अब वैसे तो ये नेशनल बुक फेयर है यार, ये पता होना चाहिए आपको कि दिल्ली में होता है, हर साल होता है, प्रगति मैदान में होता है। ठीक है, इस साल ये किस मंथ में मनाया गया? फरवरी में हमने लिख दिया। और बहुत बड़ा फेयर था, बहुत सारे पब्लिशर्स पूरी दुनिया से, आई मीन पूरे इंडिया से, अ, यहाँ आए थे अपनी अपनी बुक्स को प्रेजेंट करने के लिए, ये हमने लिख दिया। पर्पस हमने लिख दिया ना, मेन पर्पस हमारा फुलफिल हो गया। इसके बाद one could see and buy good books on practically any subject. उसके बाद आपको बताना है ऑब्वियसली अब बुक फेयर में कोई कल्चरल परफॉर्मेंस होना थोड़ा नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, या बुक फेयर में कोई स्पोर्ट्स इवेंट होना थोड़ा सा लग रहा है ना इलॉजिकल। क्यों हो, क्या होगा बुक फेयर में? ऑब्वियसली तरह तरह की बुक्स होंगी, अलग अलग सब्जेक्ट पर, अलग अलग टॉपिक पर, तो यही तो लिखोगे। बात बस यही है कि लॉजिकली आपको चीजें लिखनी। अब मान लो तुम ये लाइन पहले लिख देते तो ये बिल्कुल इलॉजिकल सीक्वेंस होता। तुमने पहले ये लिखा कि भैया बुक, बुक फेयर कहाँ लगता है, आपने प्लेस लिख दी, ठीक है, कब हुआ ये भी लिख दिया। उसके बाद ऑब्वियस सी बात है कि ये आपका पास्ट टेंस में जाएगा क्योंकि ये इवेंट हो चुका है। आई समझ में बात? इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है अपने टेंसेस को लेकर, ये आपका पास्ट टेंस में जाएगा। People from Delhi and neighbouring areas came, देखो सारा पास्ट टेंस में कि आसपास के शहरों के लोग और राज्यों के लोग यहाँ आए अटेंड करने, और ये बहुत ही रेयर अपॉर्चुनिटी होती है बुक लवर्स के लिए और लाइब्रेरी ओनर्स के लिए, क्योंकि यहाँ हर तरह की वैरायटी मिलती है बुक्स में, ऑल अंडर वन रूफ, एक ही छत के नीचे सारी बुक्स आपको मिल जाती हैं। और मेन अट्रैक्शन क्या था इस फेयर का कि भाई यहाँ पर some special books and teaching aids which are not easily available in book shops, कि यहाँ पर कुछ स्पेशल बुक्स आई थी और कुछ टीचिंग एड्स आए हुए था, कुछ स्टेशनरी आया हुआ था जो इजीली आपको कहीं शॉप्स में नहीं मिलता। तो हमने हर एक पॉइंट को इंक्लूड करके, आप ऐसा समझो कि वो जो हिंट्स दिए थे वो आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे, और आप जैसे लिटरेचर में करते हो वन या टू लाइंस में अपने शॉर्ट आंसर टाइप मार्क कर देते हो ना, लिख देते हो ना, बस आपको वही करना है और उन सबको जोड़कर एक आपको डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ प्रेजेंट करना है विद अ टाइटल। ओके, ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अगला क्या है, एक प्लेस को डिस्क्राइब किया है, वो है ताजमहल। अब ताजमहल आप विजिट कर रहे हो during your school educational trip, उसके बारे में आपको लिखना है, हिंट्स आपको प्रोवाइडेड है। क्या क्या लिखा है देखो, it is situated in the city of Agra, बहुत बच्चों को ये बात पता होगी, नहीं पता तो देखो यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है। इसको बोलते हैं jewel of Muslim art, right. तो ये भी आप मेंशन कर सकते हो, भी क्या आपको करना ही है, जो हिंट्स दिए हैं वो मेंशन करने ही है। शाहजहां ने ये बनवाया था, फाइन मुगल आर्किटेक्चर, बहुत ही बहुत ही सुंदर आर्किटेक्चर हमें इसमें देखने मिलता है। सोलह साल लगे इसे लगभग बनने में, ठीक है। इस तरह से आपको जो हिंट्स दिए हुए हैं उस टाइम पर आपको ये नहीं सोचना है कि यार ये गलत डिटेल दिया है, गलत डेटा दिया, आप ये मत सोचना, जो आपको दिया है आप उस हिसाब से अपने आंसर को प्रेजेंट करो, बिकॉज आपके लैंग्वेज पर यहाँ पर मार्किंग हो रही है।
ओके, व्हाइट मार्बल से बना है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसे आ, बोला जाता है। तो आप इस तरह से अपने हिंट्स को एक बार अच्छे से थरली पढ़ेंगे एंड then जैसा कि आपको बताया कि आप उसको फिर फर्दर प्रेजेंट करोगे। तो सबसे पहले ये नहीं कि आप यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट लेके पहले शुरू कर दोगे, पहले आप ये बताओगे कि बात कहाँ की हो रही है, किस जगह पर ये स्पेसिफिक जो जगह, किस पर्टिकुलर जगह की बात हो रही है, सिंपल आपको वो प्रेजेंट करना है। आपने दे दी अपनी हेडिंग, उसके बाद आप लिखो the Taj Mahal is located in Agra, ठीक है, और वो भी कहाँ, आप लोगों को एडिशनली लिखने की जरूरत है यहाँ पर। अगर लग रहा है कि आप श्योर हो, कुछ बच्चों की जीके नहीं होती है उतनी अच्छी, लेकिन देखो पता होना चाहिए कि ताजमहल कहाँ पर है। तो the Taj Mahal is located in Agra in the state of Uttar Pradesh. आप बोलोगे मैम ये तो प्रेजेंटेड ही नहीं था क्यूज में, तो क्यों लिख रहे हैं? अगर आप इतना लिखते हो कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा, लेकिन अगर आपको पता है तो कोई बुराई नहीं है, आप लिख सकते हो। इसके बाद इसको ज्यादातर लोग किस नाम से, मतलब क्या बोलते हैं इसको, the jewel of Muslim art in India, क्योंकि वहां पर मेंशन था, ठीक है, तो आपने लिख दिया। आपने सिर्फ एडिशनली अपने एंड से क्या जोड़ा, it is popularly known as, ठीक है। फिर हम लोग क्या लिखेंगे कि किसने बनवाया था, तो आपने लिख दिया it was built by the Mughal emperor Shahjahan in memory of his third wife Mumtaz Mahal. अब ये in memory of his third wife Mumtaz Mahal, ये तो हिंट्स में प्रोवाइडेड नहीं था, बट हमने लिखा है। तो आपको अगर इस तरह की कोई छोटी मोटी डिटेल्स पता है तो आप वो मेंशन कर सकते हो, कोई ऐसा ऑब्लिगेशन नहीं, लेकिन बहुत ज्यादा एडिशनल नॉलेज नहीं लिखना है। ये नहीं कि आप दुनिया भर का सारे अपने ओपिनियंस एंड जो भी ओवरवेलम हो रहे हो आप इस पर्टिकुलर इमोशन की, मैं वहां गया था, मुझे मजा आया एंड सो ऑन, ये सब आप नहीं लिखोगे। It is a fine example of Mughal architecture, ये लिखा हुआ था ऑलरेडी क्यूज में, हमने लिख दिया। उसके बाद जरूरी नहीं है कि आपको ईयर पता हो, तो जरूरी नहीं है कि आप लिखें, मत लिखना, आप सीधे यहाँ से लिख दो तो Taj Mahal became a UNESCO world heritage site, simple, कुछ नहीं और। It took 16 long years to build this beautiful monument, लिख दिया हमने, हिंट्स में प्रोवाइडेड था। It is made up of white marble, लिख दिया। Inlaid with semi precious stones, ये भी एडिशनल डिटेल है, आपको आता है पता है तो लिखो, नहीं पता तो सिंपल इतना लिखकर छोड़ सकते हो। It attracts many tourists everywhere. अब देखो जितने भी आपके प्लेसेस पर अगर आपको डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ लिखने आएगा, ये लाइन आप मेजोरिटी केसेस में लिखोगे कि ये जो जगह है ये बहुत सारे टूरिस्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है हर साल, आपको ये लिखना जरूरी है। It is so beautiful that nobody should miss seeing its beauty, ये दो लाइंस लास्ट की आपको हर जगह लिखनी जरूरी है एट एनी कॉस्ट, ठीक है, बहुत जरूरी है ये लिखना, आ, क्योंकि तभी आप एक प्रॉपर कंक्लूजन दे पाओगे अपने डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ को जो आपको किसी भी प्लेस पर लिखने आया है, ठीक है। इसके बाद हम बढ़ जाते हैं आगे स्टोरी या फिर डायरी एंट्री। अब देखो ये आपको मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसका पूरा मार्किंग स्कीम। तो डायरी राइटिंग पर हम पहले आएंगे, ठीक है, डायरी एंट्री भी इसको बोलते हैं। तो डायरी एंट्री है क्या यार, देखो डायरी राइटिंग बेसिकली आपका एक शॉर्ट कॉम्पोजिशन है जो राइटर्स के, किसी भी राइटर के थॉट को बहुत ही सिंपल उसके रिएक्शन को, उसके ओवरऑल एक्सपीरियंस को, दिन भर का जो भी फीलिंग्स है किसी भी एक्टिविटी को लेकर जिसपे भी उसने पार्टिसिपेट किया हो या कुछ भी ऐसी नई चीज हुई हो, वो अपना इनफॉर्मल तरह से एक्सप्रेस करता है। तो इसमें कोई बहुत ज्यादा फॉर्मल तरह से हम नहीं लिखते हैं कि, अ, रिस्पेक्टेड सो एंड सो या सर और मैम, इस तरह से हम नहीं लिखते हैं, सिंपल रहता है एकदम, ठीक है। ये किसी भी एक्सपीरियंस के बेसिस पर हो सकता है, किसी भी डिस्क्रिप्शन, कोई नरेशन, कोई कहानी आपको बतानी है जो बहुत, अ, स्पेशल आपके साथ हुई हो। काफी बच्चे तो डायरी लिखते भी होंगे, जल्दी से मुझे एक बार बता दो कमेंट्स में कितने मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हैं जो डायरी लिखना पसंद करते हैं। इसके बाद आप एग्जाम्पल लेके चलोगे तो क्लास टेंथ में आपके पास एक चैप्टर आएगा, ठीक है, एक चैप्टर है इनफैक्ट, अ, एन फ्रैंक की डायरी हम पढ़ते हैं, तो ये बहुत क्लासिक एग्जाम्पल है। उसने अपने प्रॉपर एक्सपीरियंसेस लिखे हैं उस डायरी में, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर कितना कुछ सहना पड़ा था उन्हें, वो सब कुछ उन्होंने अपनी डायरी की मदद से लिखा है। तो ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, बाकी हम जो करने वाले हैं डायरी एंट्री वो बहुत ही, अ, सिंपल होने वाला है। अब डायरी राइटिंग के कुछ फीचर्स हैं, उनको, उनको जरा हम एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखो, डायरी एंट्री बड़ी ही क्रिएटिव लैंग्वेज में लिखी जाती है। अब क्रिएटिव से मतलब ये नहीं कि तुम्हें डेकोरेट करना है, सजाना है, कलर करना है, नो, इनफॉर्मल है इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि क्रिएटिव है, ठीक है, लेकिन फिर भी एक फॉर्मेट हमें फॉलो करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि हमेशा फर्स्ट पर्सन में लिखना है, मतलब कि मैं अगर आज की क्लासेस का दिन भर का रिकॉर्ड शाम को बैठकर लिख रही हूँ तो मैं लिखूंगी कि I did so and so, I met this person, I watched a movie. तो फर्स्ट पर्सन में हर चीज चलेगी और यूजुअली जो है ये पास्ट टेंस में रहता है, क्योंकि दिन भर का एक्सपीरियंस हो चुका है, वो एक्शंस ऑलरेडी हो चुके हैं और जब मैं लिखने बैठी हूँ तो उस मोमेंट में वो सारे एक्शंस पास्ट बन चुके हैं, तो इसीलिए हम लोग पास्ट टेंस का यूज करेंगे, ठीक है। और आपको अपने डायरी एंट्री में डे भी बताना है, आप कब लिख रहे हो, डेट भी बताना है और टाइम। और यूजुअली टाइम जो होता है वो शाम के टाइम का होता है, आप सात बजे लिखो, आप आठ बजे लिखो, आप नौ बजे लिखो, दस बजे, क्योंकि आप पूरे दिन का रिकॉर्ड रात में ही लिखते हो, ओके। इसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं तो वो आप क्रोनोलॉजिकली लिखोगे, आप ऐसे नहीं लिखोगे कि, आ, पहले मैंने डिनर कर लिया था, मैं सुबह क्लास ले रही थी, ऐसे नहीं, ठीक है। आपने जो पहले किया वो पहले लिखो। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब ही यही है, जो पहले किया है वो पहले, उसके बाद आप बाद में जो भी चीजें आपने की। उसके बाद देखो, एंट्री में नॉट एंट्री में include the writer's point of view, comments on the events और a final comment about expectations of the future. अब डेफिनेटली मैं डायरी लिख रही हूँ तो भाई मैं अपने ओपिनियंस तो जरूर लिखूंगी, तो उसमें डेफिनेटली आप ऐड कर सकते हो। जैसे बाकी WRITING SECTION में आपको बोला जाता है आपको अपने पर्सनल थॉट्स देने की जरूरत उतनी नहीं है, जो आपको हिंट्स प्रोवाइडेड है आप उस हिसाब से लिखो, लेकिन यहाँ पर आप अपना ओपिनियन लिख सकते हो, ओके। और लास्ट में आपको क्या करना है, राइटर अपना नाम या जो भी बॉय है वो अपना नाम, गर्ल्स जो है वो अपना नाम लिख कर डायरी को एंड कर सकते हैं, ओके। तो अब इसका फॉर्मेट एक बार आप देख लो। फॉर्मेट ना इट कीप्स ऑन चेंजिंग, कई बार चेंज हो जाता है। अब जैसे यहाँ पर डे एंड डेट हमने ऐसा लिखा है, उसके बाद टाइम, इन दोनों के बीच में कोई गैप नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप ग्रीटिंग, ठीक है, डियर डायरी। ग्रीटिंग का होता क्या है, ग्रीटिंग में आप लिखते हो डियर डायरी, ओके। उसके बाद आपका ये पूरा का पूरा मेन कंटेंट यहाँ पर बॉडी, दिन भर की जो भी एक्टिविटी है, जो भी क्वेश्चन में आपको प्रोवाइडेड है कि इस पर आपको लिखना है, वो आप प्रेजेंट कर सकते हो। एंड then last में आप नेम ऑफ द राइटर या आप सिग्नेचर इसमें लिख देंगे और इस तरह से ये आपका पूरा पार्ट कवर हो जाएगा, ठीक है। और कई बार ऐसा होता है कि यार देखो डेट एंड डे आगे पीछे भी कर देते हैं, तो it's not a big deal, आप लिख दो। कई बार पहले ऐसा होता था कि डे एंड डेट यहाँ पर और टाइम यहाँ पर लिखा जाता था, लेकिन अभी रिसेंट फॉर्मेट जो देखा गया है वो ये देखा गया है, तो आप इसको फॉलो करो, कोई टेंशन नहीं है, कोई स्ट्रेस नहीं है, ठीक है। विद अ बॉक्स, बॉक्स जरूर होना चाहिए। अब देखो एक डायरी एंट्री हम लोगों ने यहाँ पर किया हुआ है, आप थोड़ा सा इसको ध्यान से पढ़ो। क्या है, you are Sushmita, student of class 9th, you participated in an event promoting plantation of trees for a greener city, write a diary entry by sharing your experience. अब आपको क्या बोला, एक डायरी एंट्री लिखनी है कि आप सुष्मिता हो, ठीक है। अब यहाँ पर बॉयज भी सुष्मिता लिखेंगे, गर्ल्स भी सुष्मिता लिखेंगी, यहाँ पर कोई और ऑप्शन प्रोवाइडेड नहीं है। क्लास 9th का स्टूडेंट जिसने कि, अ, एक इवेंट में पार्टिसिपेट किया प्लांटेशन ऑफ ट्रीज में, अब उस पर आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा वो आपको लिखना है। तो ये आपकी क्रिएटिविटी है, आपने इस तरह से अपना फॉर्मेट लिख दिया, ठीक है। You can skip this T H part, जरूरी नहीं है ये आप करो, ठीक है, आप इसको रिमूव भी कर सकते हो। फिफ्थ दिसंबर, फाइव दिसंबर 2023, 2024 हो गया यार, हम यहाँ पर आ, आज की डेट अगर डाल दें तो कोई टेंशन नहीं है, आप लोग अपनी डेट उस हिसाब से लिखेंगे, ठीक है, जैसा भी आपको, अ, सूटेबल है। जब भी आप लिख रहे हो उस दिन की डेट आपको लिखनी है, क्लियर। अ, शाम का टाइमिंग मैंने आप लोगों को बोला है कि आपको डालना है। उसके बाद डियर डायरी से, और then you will begin with your अपना सारा का सारा कंटेंट। क्या है देखो, आप जैसा फील कर रहे हो, आप अपनी फीलिंग्स पहले एक्सप्रेस करोगे। अगर आपको किसी इवेंट को लेकर बड़ा दुख हुआ तो आप लिख दोगे आई फील सैड टुडे, ठीक है, या I feel sad to tell you. और आपको अपनी डायरी को एकदम फ्रेंड के जैसा यहाँ पर दिखाना है, as if you are telling this to your friend. तो कैसे लिखोगे, I feel proud to tell you that my school had organise, देखो पास्ट टेंस है, an event for promoting plantation of trees, और मैं इतनी खुश थी। छोटे छोटे सेंटेंसेस आपको बताने हैं। आई वाज सो हैप्पी, आपको अपने इमोशंस एक्सप्रेस करने हैं। It was really great to see students come up with ideas on saving our environment. बड़ा अच्छा लगा कि बच्चे नए नए आइडियाज लेकर आ रहे थे। आई वॉज एब्सोल्युटली थ्रिल्ड, मैं तो एकदम हैरानी हो गई to know that planting a tree so much fun. मुझे इतना मजा आया और आज पता चला, इतनी एक्साइटेड मैं थी कि प्लांटिंग करना इतना फन काम है। उसके बाद आप फर्दर लिख दोगे कि भाई प्रिंसिपल ने हमें सैपलिंग्स लगाने को ऑर्डर किया। ये सब कुछ सब्जेक्टिव है, आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। सारे स्टूडेंट और टीचर्स ने आराम से प्लांट्स उगाए, सैपलिंग उगाए एक एक करके, और मुझे यहाँ पर ऐसा लगा जैसे मैं इस सैपलिंग की पेरेंट हूँ, ठीक है। ये आप बहुत ही अपनी पर्सनल ओपिनियंस यहाँ पर शेयर कर सकते हो। मैं बहुत एक्साइटेड थी, अ, ये सब तुम्हारे साथ शेयर करने के लिए और अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ। I am very happy to have contributed. अब यहाँ पर हमने प्रेजेंट में लिख दिया है कि मैं बहुत खुश हूँ, अभी भी खुश हूँ कि मैंने इतना इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया अपने, अ, ग्रीनर सिटी की तरफ, एंड लास्ट में अपना नाम लिख दिया सुष्मिता। तो आप देख रहे हो बहुत ही पर्सनल अकाउंट है और एक इनफॉर्मल लैंग्वेज है, ऐसा नहीं है कि हम लोग बिल्कुल फॉर्मल और स्ट्रिक्ट होकर ये चीज लिख रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। एक और जल्दी से देख लेते हैं। अब यहाँ पर ये थोड़ा सा सैड हम लोग देख रहे हैं, खुश थे तो किस तरह से लिखना है, सैड है तो किस तरह से लिखना है। तो यहाँ पर while coming back from school आपने क्या देखा, एक छोटे से बच्चे को सिग्नल पर भीख मांगते देखा, बेगिंग करते हुए देखा है और आपका दिल टूट गया ये देखकर, ठीक है, कि भाई हमारे कंट्री का फ्यूचर क्या है, इतनी बुरी हालत में है। तो अब आपको अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करके एक डायरी एंट्री लिखनी है। फॉर्मेट वही रहेगा सब कुछ, बस आप आगे कैसे लिखोगे, I am feeling heart broken today, ठीक है, मुझे बहुत दुख हो रहा है। हार्ट ब्रोकन नहीं लिखना है, आप सैड लिख दो चलेगा, ओके। जब अब फिर पूरा इवेंट आपको डिस्क्राइब करना है, बहुत ज्यादा इधर उधर का कुछ नहीं लिखा, सीधा आपने लिख दिया कि जब मैं स्कूल से घर आ रही थी या आ रहा था, जो भी है, ठीक है। अब यहाँ पर नेम आपको बोला है रिया और राकेश, इस क्वेश्चन में ऑप्शन प्रोवाइडेड है, गर्ल्स रिया लिखेंगी, बॉयज राकेश लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप स्कूल से घर आ रहे थे, बस जो है वो ट्रैफिक सिग्नल पर रुकी, ये सब आप अपनी इमेजिनेशन के हिसाब से लिख सकते हो। वहां पर मैंने एक छोटे से बच्चे को देखा, यहाँ पर टाइपो हो गया, बॉय है ये, जो मुश्किल से आठ साल का था, वो खाना और पा-, पैसे मांग रहा था, okay. He knocked at every car and pleaded. Pleaded का मतलब होता है रिक्वेस्टेड, कि भाई उसने रिक्वेस्ट की पैसे के लिए, लेकिन लोग उसे भगा दे रहे थे। ये देखकर मुझे बहुत बुरा लगा, बहुत दुख हुआ। वो बच्चा जिसे स्कूल जाना चाहिए था वो अपने, अ, पेट के लिए, खाली पेट के लिए इतना स्ट्रगल कर रहा है। एट द सेम टाइम, और मुझे ये भी रियलाइज हुआ कि भाई मुझे, अ, ये जो कंफर्ट मिला हुआ है मेरे पेरेंट्स के थ्रू, इसकी वैल्यू करनी चाहिए। I realised that some steps should be taken, और कुछ स्टेप्स ले, लिए जाने चाहिए। छोटे-छोटे जो बच्चे होते हैं जो ये भीख मांगते हैं, और जब मैं बड़ा हो जाऊंगा I definitely do something for them, मैं जब बड़ा हो जाऊंगा मैं कुछ ना कुछ इनके लिए करूंगा या करूंगी। तो इस तरह से अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करके एक डायरी एंट्री लिख सकते हो। It's not a difficult task, बहुत ईजी है अगर आप मन बना लो कि हाँ इस तरह से सिंपल सेंटेंसेस का यूज करके हम लोग अपनी डायरी एंट्री लिखेंगे। इसके बाद आपके पास सबसे इजी पार्ट आ जाता है स्टोरी राइटिंग का। I am sure इसके बारे में तो देखो सबको पत-, पता है स्टोरी राइटिंग क्या होती है। ए, एक छोटी सी स्टोरी जो आप कोई भी इंसिडेंट डिस्क्राइब करो, कई बार बच्चे ना ये सोचते हैं कि हर स्टोरी का मॉरल जरूर होना चाहिए, और ट्राई भी करना है कि आपको जो भी स्टोरी लिखनी है वो मॉरल बेस्ड हो, उसका कुछ ना कुछ लेसन मिल रहा हो। लेकिन आप कुछ ऐसी हैपनिंग्स, ऐसे इंसिडेंट्स भी बता सकते हो, उसको ऐसे मोल्ड कर सकते हो जो आपको लाइफ लेसन कुछ दे जाए। मॉरल का मतलब यही होता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो जो हमारे पास रिस्ट्रिक्टेड मॉरल्स होते हैं कि honesty is the best policy, we should not be greedy, like that, ऐसा एंडिंग वाला जरूरी नहीं है। कुछ ऐसे जैसे अभी मैं आप, आगे आपको दिखाऊंगी, ऐसी स्टोरीज भी आप लिख सकते हो। अब आपको ध्यान किन चीजों का रखना है आपकी स्टोरी में। आपकी स्टोरी में देखो सबसे पहले कुछ ना कुछ थीम होना चाहिए, एक प्लॉट होना चाहिए, प्रॉपर सेटिंग होनी चाहिए और कैरेक्टर्स तो डेफिनेटली होने चाहिए। अब कैरेक्टर्स आपकी मर्जी है, आपके हिंट्स पर डिपेंड करेगा कि किस तरह के कैरेक्टर्स हैं। कई बार एनिमल्स पर स्टोरीज होती हैं, ठीक है, कई बार आपके, अ, नेचर के अलग अलग एलिमेंट्स पर स्टोरी बनाने दे दिया जाता है, कई बार सिंपल डिस्क्रिप्टिव आपको स्टोरी लिखने दे दी जाती है। आपको सेट करना है थीम अपने आप से कि आपको कोई हॉरर टाइप स्टोरी देनी है या आप कोई लाइफ लेसन देना चाहते हो या किस तरह से, ठीक है। तो पूरी प्लानिंग एक बार आपने कर ली, फिर आप स्टेप बाय स्टेप अपनी स्टोरी बनाओगे। सबसे पहला काम देखो, आपको हिंट्स प्रोवाइडेड है तो आपको वो पहले पढ़ने हैं, उसके बाद आपको तुरंत तुरंत पढ़ते पढ़ते इतनी सारी मूवीज आप लोग देखते हो, इतने सारे रील्स आप लोग स्क्रॉल करते हो, तो अब तो जल्दी जल्दी आपके दिमाग में विद इन फ्यू सेकेंड्स कुछ ना कुछ स्टोरी डेवलप हो जानी चाहिए। इतने कहानियां बना बना के झूठ तुम लोग बोलते हो अपने पेरेंट्स से, तो ये तो तुम्हारे लिए बहुत आसान काम है, ठीक है। उसके बाद स्टोरी को जैसे आपको बोला इंस्ट्रक्टेड, उस तरह से आप शुरू करो, थोड़ा बहुत लैंग्वेज में चेंज कर सकते हो। और बिगिनिंग जो है ना बड़ी इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, छोटी सी होनी चाहिए, ये नहीं कि तुम एकदम डेकोरेटिव लैंग्वेज में अभी स्टोरी को शुरू ही कर रहे हो चार पाँच दस लाइन्स तक। और हमेशा स्टोरी में पास्ट टेंस यूज होगा क्योंकि स्टोरी के जो इंसिडेंट्स होते हैं वो ऑलरेडी हो चुके होते हैं, ठीक है। और बहुत ही सिंपल और इनोवेटिव लैंग्वेज का यूज करो। और टाइटल आपको देना चाहिए, वैसे बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बिना स्टोरी के टाइटल का किस बात की स्टोरी, कुछ ना कुछ तो आपको टाइटल देना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर मैंने आपको एक हिंट दिया हुआ है, देखो स्टोरी क्या है, आपको बोला है, ये हम पहले क्यूज पढ़ते हैं जल्दी से। You were in the market, आप मार्केट में थे, came across an old woman begging, आपके सामने एक ओल्ड वुमन आई जो बेग कर रही थी, आपको उस पर दया आ गई, took pity on her and gave her money, आपने उसको कुछ पैसे दे दिए। Also thought of taking her to a nearby restaurant, और आपके दिमाग में आया कि यार बेचारी भूखी लग रही है, मैं इसको रेस्टोरेंट में ले जाके कुछ खिला देता हूँ। You turn back, did not find her, लेकिन जैसे ही आप मुड़े तो देखा कि वो वहां नहीं है। ओके, ये आपको क्यों दिया, और साथ में आपसे कुछ क्वेश्चंस रेज किए गए कि भाई वो कहाँ गायब हो गई, उसके साथ क्या हुआ, क्या रियल कहानी थी इसके पीछे, आपको इमेजिन करना और एक स्टोरी लिखनी है। अब लिखने को तो यार आप बहुत अच्छी स्टोरीज बना सकते हो, लेकिन मैं मान के चल रही हूँ कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हो, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप बहुत एकदम बेस्ट सेलर टाइप स्टोरी कुछ डेवलप करो, बट यू नेवर नो, आप लोग ऐसा कर जाओ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम इसी स्टोरी का यूज करके सिंपल सी एक स्टोरी अपनी लिखेंगे, ठीक है। आप लोग पहले यहाँ पर एक टाइटल सोचो जल्दी से, टाइटल हम लोग यहीं पर पहले समझ लेते हैं कि हम टाइटल क्या देंगे। तो इस स्टोरी का टाइटल आप अपनी स्टोरी के सबसे ऊपर लिखोगे सेंटर पर, तो हम लिख देते हैं, कुछ नहीं समझ आ रहा है, द ओल्ड वुमन, ठीक है, या आप दे सकते हो द लेसन, ठीक है। और कई बार ना बच्चे पहले टाइटल दे देते हैं फिर स्टोरी लिखते हैं, ये गलत हो जाएगा, फिर तुम्हारा टाइटल और स्टोरी ना मैच ही नहीं करता है। तुम क्या किया करो, पहले फटाफट फटाफट स्टोरी लिख दो, उसके बाद तुम्हें जो लग रहा है कि हाँ तुमने इस स्टोरी में ये पर्टिकुलर टारगेट किया है, इस पर लिखा है, फिर तुम अपना टाइटल वहां पर देना, ठीक है। अब जैसे और हो सकता है टाइटल हमें आए, अभी के लिए मैं यही सोच के चल लेती हूँ कि चल द ओल्ड वुमेन हमने लिख दिया। आगे बढ़ते हैं, जल्दी से हम इस स्टोरी को फ्रेम करते हैं। तो हमने कैसे लिखा कि भाई वन डे, ठीक है, एक बार क्या हुआ था। अब कुछ बच्चे लिख देते हैं वंस अपॉन अ टाइम, यार वंस अपॉन अ टाइम ये इस वाली स्टोरी पर फिट नहीं बैठेगा। रीजन उसका ये है कि ये आज से बहुत सालों पुरानी कहानी नहीं है, तुमको बिल्कुल रिसेंट रिसेंट के इंसिडेंट यहाँ पर बोले हैं कि आ, तुम जो है आ, मार्केट जा रहे थे, वहां तुमने देख लिया एक लेडी को, तो ये बहुत जमानों पहले की बात तो नहीं है। तो avoid that once upon a time. ये काफी पुरानी पुरानी कहानियों के लिए यूज करते हैं, राजा महाराजाओं की कुछ कहानी आप सुना रहे हो तब की बात है, कोई जंगल की कहानी आप सुना रहे हो तब की बात है, ये तो एक सिंपल सा नैरेटिव आप दे रहे हो। तो one day I went to the market to buy things, ठीक है, मैं एक दिन मार्केट गया सामान लेने। I saw an old woman begging and felt sad for her. मैंने एक ओल्ड वुमन को भीख मांगते देखा, मुझे बहुत बुरा लगा। I gave her some money and thought to take her to eat, but she disappeared when I turned back. I went home and told my mom. She said, we don't know if she really needed help. I wondered if it was a test from God. बहुत ही सिंपल जो इमीडिएट थॉट आता है ना आपको पढ़ते ही, वो सारे इवेंट यहाँ पर मैंने इवेंट्स जो है डिस्क्राइब कर दिए कि हाँ भाई यही हुआ होगा कि मैंने घर, मैं घर गया और मैंने अपनी मदर को बताया कि मैंने एक लेडी की मदद की, तो वहां पर मेरी मदर ने बोला कि हो सकता है कि वो जो तुम कह रहे हो ना कि वो गायब हो गई है, हो सकता है ये गॉड का कोई टेस्ट हो, ठीक है। अब उसके बाद फ्यू इयर्स पास्ट, कुछ साल बीत गए, ठीक है। I had forgotten about the incident, और मेरे दिमाग से तो ये इंसिडेंट जा भी चुका था, भूल चुका था मैं इसके बारे में। By this time I had become a professor in a university, और अब मैं बड़ा हो चुका था, अब मैं क्या बन गया था, एक प्रोफेसर बन गया था यूनिवर्सिटी में। One day while coming back from my classes I found an old lady smiling at me from a distance. मैंने क्या देखा, एक ओल्ड लेडी मुझे दूर से देख के मुस्कुरा रही है। Initially I thought she had mistaken me with someone else. शुरू में मुझे लगा कि इसने मुझे कोई गलत समझ लिया है, but she immediately came nearer and reminded me of the day I had helped the old lady. पर इसने मुझे वो दिन याद दिलाया जब मैंने इस ओल्ड लेडी की मदद की थी। सारा कुछ देखो पास्ट में, ठीक है। और अगर आपको थोड़ा भी टेंशन है, पास्ट टेंस गड़बड़ हो रहा है, टेंसेस में प्रॉब्लम आ रही है, जाके टेंसेस की वीडियो भी देख लो। With the money I had given her she could feed her kids. उसने बताया कि जो पैसे मैंने उसे दिए थे उससे वो अपने बच्चों को खाना खिला पाई थी और वो अपना ग्रेटिट्यूड मुझे दिखाना चाहती थी विद हर ब्लेसिंग्स, राइट। तो ये बहुत बड़ी बात थी उस पर्टिकुलर ऑथर के लिए, राइटर के लिए जिसकी भी बात हुई है। और उस दिन मुझे समझ में आया कि काइंडनेस जो है ना वो अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स कभी भी लेकर आ सकती है। तो ये जरूरी है कि आप दूसरों को बिना रिजल्ट के बारे में सोचे मदद करो, बिना आउटकम के बारे में सोचे मदद करो। तो देखो ये स्टोरी ऐसी नहीं थी कि कोई बहुत हैवी मॉरल था इसमें कि हमें ऐसा करना चाहिए, we should do this and that. बहुत ही सिंपल एक नैरेटिव हमने दे दिया। एग्जाम में बच्चों को अक्सर प्रॉब्लम आती है कुछ भी ऐसा मॉरल बेस्ड स्टोरी ढूंढने में, तो आप अपने, ये देखो मेरा मानना ये है कि लाइफ के सारे इंसिडेंट्स हमें कुछ ना कुछ सिखाते हैं। तो आप छोटा सा अगर कुछ डिस्क्रिप्शन भी दे देते हो, उससे कुछ लेसन अगर बन जाता है तो वो भी आपकी एक स्टोरी ही काउंट होती है, ठीक है। समझ में आई बात? तो इस तरह से आप एक अच्छी सी स्टोरी फ्रेम कर सकते हो। पास्ट टेंस में आपको वो स्टोरी लिखनी है, आपके जो भी कैरेक्टर्स है उनका यूज करना है, आप अपने कैरेक्टर्स और उसमें डाल सकते हो, लेकिन बहुत ज्यादा भावनाओं में नहीं बहना है बिकॉज लिमिटेड हमारे पास वर्ड लिमिट होती है। आई मीन लिमिटेड ही हम लोग वर्ड्स में लिख सकते हैं। क्लियर? बाकी हमें पूरे पेपर का भी ध्यान रखना है कि वो छूटे ना। तो ये था हमारा पूरा WRITING SECTION. आई होप आपको अच्छे से सारा का सारा टॉपिक समझ में आया होगा। किस तरह से आपको राइटिंग को लेकर अप्रोच रखनी है अपने एग्जाम में वो भी मैंने क्लियर कर दिया है। And I will see you in the next class. Thank you so much.